Hello friend, welcome to study voice channel. आज खंड शिक्षा अधिकारी की 16 अगस्त को परीक्षा हुई है, उसी का सामान्य अध्ययन के मैं सॉल्व पेपर लेकर आई हूँ। मेरे पास सीरीज बुकलेट बी है, तो आप चलिए प्रश्नों को देख लीजिए, आप भी मिला लीजिए। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन दो शासकों के मध्य 17 मई 1540 को कन्नौज के पास युद्ध हुआ? तो इसका आंसर है बी, शेरशाह और हुमायूं के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा दूसरा है कि निम्नलिखित में से किन प्रमुख प्रमुख कारण से महात्मा गांधी ने उन्नीस उन्नीस सौ बाईस में असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था? तो इसका आंसर डी होगा, चौरी चौरा में हुई हिंसा के कारण। नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन, तीसरा है गदर पार्टी से निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं थे? तो इसका आंसर डी होगा, खुदीराम बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट चौथा है मिलान करने वाला, तो इसका आंसर सही नहीं मिला है तो इसलिए नहीं बता रही हूँ। और पांचवा का भी क्लियर नहीं है, तो अगला देखते हैं छठा क्वेश्चन। तो छठा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व दलहनी फसलों में गांठ गठन के लिए आवश्यक है? तो इसका आंसर है नाइट्रोजन ए। नेक्स्ट है सातवां, तो सातवां क्वेश्चन है कि एक किलोग्राम नत्थज की आपूर्ति के लिए कितनी यूरिया की मात्रा की आवश्यकता होती है? तो इसका आंसर है दो दशमलव दो किलोग्राम। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन, तो सातवां का बी हो गया। आठवां देखते हैं। आठवां है निम्नलिखित कथन ऊसर मिट्टी के संबंध में है, तो इसका आंसर होगा ए, एक और दो सही है, मतलब चूने का प्रयोग कर इसे सुधारा जा सकता है और दूसरा है इस मिट्टी की पीएच मान सात से अधिक होती है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट नौवां क्वेश्चन है कि फॉर्च्यून इंडिया के 500 कंपनियों की सूची के अनुसार 2019 में सबसे बड़ी कंपनी निगम थी, तो इसका आंसर है C, Reliance Reliance Industries Limited. Next देखते हैं दसवां, उत्तर दसवां है कि उत्तर प्रदेश में पहला तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र निम्नलिखित में से किस बात पर बना है? तो इसका आंसर है डी, रिहंद बांध पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्यारहवां के उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सा जिला संतरे का सर्वाधिक उत्पादक है? तो इसका आंसर है सी, सहारनपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे, तो बारहवां क्वेश्चन आया था उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से किस किसमें भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान स्थित है? तो भारतीय दलहन अनुसंधान स्थित सी, इसका आंसर होगा कानपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तेरहवां, तो ये मिलान करने के लिए आया था, तो ये देखिए इसका आंसर होगा तेरह का सी सही है, तो ये हो जाएगा बीवी बीवी राष्ट्रीय गृह श्रम संस्थान। तो ये ए का चार होगा, बी का एक होगा और सी का दो होगा और डी का तीन होगा। तो इसका आंसर सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चौदहवां है, उत्तर प्रदेश के बारे में निम्नलिखित में विचार कीजिए। तो इसका आंसर सी होगा, दो तीन चार, मतलब कि इसमें देश का अधिकतम आलू की खेती की जाती है और यह देश का प्रमुख गन्ना उत्पादक राज्य है। और चौथा है धान के उत्पादन में देश में इसका तीसरा स्थान है। तो फ्रेंड यहाँ पे गलत मैंने बता दिया, चौदहवां का आंसर होगा बी, एक दो तीन। तो यह देश में सर्वाधिक दूध उत्पादक राज्य है और आलू की खेती भी अधिक होती है और यहाँ पे गन्ना उत्पादक राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पंद्रहवां। तो पंद्रहवां है उत्तरी भारतीय शास्त्रीय संगीत बाइबल ग्रंथ निम्नलिखित है। तो इसका आंसर होगा ए, नाट्यशास्त्र से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट सोलहवां है, कथन और कारण दिया है। तो इसका आंसर होगा सोलह का बी होगा। दिया है कि अस्पष्टता अस्पष्टता संरचनात्मक हिंसा का सबसे खराब स्वरूप है और कारण दिया है कि अस्पृश्यता के चलन का आधार धार्मिक स्वीकृति है। तो दोनों सही है पर व्याख्या नहीं करता है, तो बी होगा आंसर। नेक्स्ट देखते हैं सत्रह। तो सत्रह का भी कथन और कारण दिया हुआ है, तो इसका आंसर भी बी होगा। कि दिया है कि ग्रामीण जनसंख्या खुले में शौच करना अपने स्वास्थ्य के लिए खतरा नहीं मानती और कारण दिया है कि पवित्रता एवं अपवित्रता से जुड़े सामाजिक सांस्कृतिक मानदंडों ने लोगों को घर में शौचालय निर्माण से रोका है। तो दोनों सही है पर इसका व्याख्या गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं अठारहवां। अठारहवां है कि कौन सा कोलकाता के उन चार नवीनीकृत विरासत भवनों में शामिल नहीं है जिस, जिस जिसे जनवरी 2020 में राष्ट्र को समर्पित किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा अठारहवां का D, writers building. Next question उन्नीस। उन्नीस है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार 2020 जनवरी 2020 निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व से खसरे के सबसे अधिक प्रकोप से प्रभावित था? तो इसका आंसर होगा सी, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य। नेक्स्ट बीसवां देखते हैं आगे। तो बीसवां क्वेश्चन, अफ्रीका महाद्वीप के निम्नलिखित में से किस देश में भारत ने अपना प्रथम महात्मा गांधी कन्वेंशन सेंटर जनवरी 2020 में खोला है? तो इसका आंसर होगा नाइजर ए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन इक्कीसवां है कि जनवरी 2020 में मिशेल ओबामा को निम्नलिखित में से किस एल्बम हेतु ग्रेमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर होगा ए, बिकमिंग। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि विश्व आर्थिक मंच द्वारा, बाईसवां क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर डी होगा, यूएस, जिसकी रैंक चार, तो ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट तेईसवां क्वेश्चन है कि तीन जनवरी 2020 को दिल्ली में 100 ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड जीत, जीतने वाली तेरह वर्षीय लड़की सुचेता नतीश को के संदर्भ में है। तो इसका आंसर सी होगा, एक और दो दोनों सही है। वह दुबई यूएई में रहती थी और वह 120 भाषाओं में गाना गा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन तेईसवां, तो तेईसवां का सी हो गया। चौबीसवां देखते हैं। चौबीसवां है कि सन 2020 में कॉप 26 का आयोजन निम्नलिखित में से किन शहरों में प्रस्तावित हुआ था? तो इसका आंसर ए होगा, ग्लासगो। नेक्स्ट पच्चीसवां, पच्चीसवां है कि बांस एवं जादुई घास विषय में एक दो दिवसीय कार्यशाला सह प्रदर्शित 11-12 जनवरी 2020 को भारत के निम्नलिखित में से किस नगर में आयोजित किया गया था? तो इसका आंसर होगा सी, जम्मू। नेक्स्ट छब्बीसवां देख लेते हैं कि अजरबैजान की राजधानी बाकू निम्नलिखित में से किस सागर के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर होगा सी, कैस्पियन सागर किनारे। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। तो आगे मिलान करने के लिए है, तो सत्ताईसवां मिलान करने के लिए आया था कि कौन सा घास किस महाद्वीप में है, तो इसका आंसर होगा सत्ताईसवां का ए। तो ये ए का हो गया चार, बी का हो गया तीन और सी का हो गया दो, अफ्रीका और वेल्ड होता है उत्तरी अमेरिका। तो ये हो गया चार तीन एक दो, ये सही है। तो प्रेयरीज ये होता है। तो इसका दोबारा देख लीजिए कि सत्ताईसवां का आंसर ए होगा। तो पहले का हो गया ए का चार, लानोज का दक्षिण अमेरिका, बी का तीन स्टेपीज होगा यूरोप और सी का एक प्रेयरीज होगा उत्तरी अमेरिका, वेल्ड होगा ये यूरोप, ये अफ्रीका दो इसमें हो गया, तो इसका आंसर हो गया ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, अट्ठाईसवां देखते हैं। तो अट्ठाईसवां भी मिलान करने के लिए है, तो इसका आंसर सी है। तो देखिए किर्गिज है, सी का हो गया, ए का हो गया तीन, बी का हो गया चार और सी का हो गया ए और डी का हो गया दो। तो ये हो गया आंसर सी। मिला लीजिएगा इसको अच्छे से। नेक्स्ट देखते हैं उनतालीसवां। तो इसमें लिग्नाइट कोयला का सबसे बड़ा क्षेत्र कौन सा है? तो ये है नवेली। इसका आंसर होगा डी, उनतालीसवां का, उनतीस का डी, ट्वेंटी नाइन का। थर्टी का देखते हैं। तो दामोदर नदी किसकी सहायक नदी है? तो इसका बी आंसर होगा इंद्रावती। किसकी सहायक नदी नहीं है दामोदर? तो इंद्रावती की नहीं है, इसका आंसर बी होगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट इकतीसवां देखते हैं कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो इकतीस का आंसर होगा डी, जवाई परियोजना तमिलनाडु में नहीं है, राजस्थान में है। नेक्स्ट देखते हैं बत्तीसवां के कौन सा कथन सही है? तो बत्तीस का कथन सही है ए, भारत में उड़ीसा राज्य क्रोमाइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं तैंतीस। तो तैंतीस, भारत का लौह अयस्क भंडार निम्नलिखित में से किस शैली से संबंधित है? तो तैंतीस का ए होगा धारवाड़। नेक्स्ट है चौंतीसवां, सेलवान वनों की विशेषता है। तो इसकी विशेषता इसमें आंसर होगा चौंतीस का ए, चौड़ी पत्ती सदाबहार होती है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पैंतीसवां। तो सामाजिक वानिकी और पर्यावरण पुनर्वास केंद्र भारत के निम्नलिखित किस नगर में अवस्थित है? तो इसका आंसर होगा बी, प्रयागराज में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित हुआ? तो छत्तीस का आंसर होगा बी, उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीसवां। तो जनगणना है, जनगणना के निम्नलिखित में से कौन सा जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से सही घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सत्ताईसवां सैंतीसवां का होगा डी, बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल, उत्तर प्रदेश। अड़तीसवां देखते हैं, अड़तीसवां मिलान करने के लिए है, इसको भी देख लेते हैं। तो अड़तीसवां का आंसर है सी।
तो ए का होगा तीन, बी का होगा चार, सी का होगा दो और डी का होगा एक, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो इसका आंसर होगा सी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि माइकोराजा एक सहजीवी है, माइकोराजा एक सहजीवी संबंध है, तो इसका है उनतालीसवां का सी, कवक और पौधों के मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन चालीसवां, विटामिन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका आंसर होगा सी, कुछ विटामिन शरीर में जमा होते हैं। इकतालीसवां है, फ़ारेनहाइट पैमाने पर तापमान 200 डिग्री फ़ारेनहाइट है, इसका मान सेल्सियस पैमाने पर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ए, तिरानवे दशमलव तीन डिग्री सेंटीग्रेड। अगला क्वेश्चन बयालीसवां, तो सूची मिलान करना है, तो इसका आंसर होगा डी। ए का हो गया, इसको नीचे कर लेते हैं, तो ए का हो जाएगा तीन, बी का हो जाएगा चार, और सी का हो जाएगा एक और डी का हो जाएगा दो। तो इसको मिला लीजिए और इसका आंसर हो गया डी, डी सही है। नेक्स्ट बढ़ते हैं तिरालीसवां देखते हैं क्वेश्चन। तिरालीसवां है कि चौहत्तरवें संशोधन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो इसका आंसर होगा ए, एक, दो और तीन सही है। तो ये संविधान में एक नई अनुसूची जोड़ने का उपबंध करता है और यह नगर पालिकाओं की कार्यप्रणाली की पुनर्संरचना करता है और यह नगर पालिका में महिलाओं के लिए आरक्षण का उपबंध करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखते हैं चौवालीसवां। चौवालीसवां, भारत में निम्नलिखित में से किस शिशुओं और अवयस्कों के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक योजनाओं के लिए विधि निर्माण की शक्ति प्रदत्त है? तो इसका आंसर होगा सी, केंद्र एवं राज्य दोनों सरकारों के। तो चौवालीसवां का सी आंसर हो गया। नेक्स्ट है पैंतालीस। पैंतालीस मिलान करने के लिए है, तो ये देखते हैं, तो इसका आंसर होगा बी। तो पहले का हो गया, पहले का हो गया दो, ए का दो, बी का चार, सी का एक और डी का तीन। तो इसका आंसर हो गया बी। नेक्स्ट देखते हैं छियालीसवां। तो इसमें देखिए कि कौन, ये मैथ का है, तो मैथ में सिर्फ सामान्य अध्ययन का लेके आई हूँ। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं।
फिफ्टी वन है कि रायसीना डायलॉग जो कि चौदह पंद्रह और चौदह सोलह जनवरी 2020 को संपन्न हुआ, तो मुख्य विषय क्या था इसका? तो इसका होगा answer C, navigating the alpha century. इक्यावन का सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बावन, तो विश्व रैपिड शतरंज प्रतियोगिता जीतने वाला प्रथम भारतीय, तो ये हो गया ए कोनेरू हम्पी। नेक्स्ट है तिरपनवा देख लेते हैं कि नीति आयोग द्वारा हाल ही में जारी सतत विकास लक्ष्य एसडीजी इंडिया सूचकांक 2019 के अनुसार कौन सा राज्य प्रथम रहा है? तो इसमें रहा है, इसका आंसर है डी केरल। तो तिरपन का डी हो गया। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चौवन निम्नलिखित में से किस देश में जनवरी 2020 में भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन वनीला प्रारंभ किया? तो इसका आंसर है सी मेडागास्कर। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित देशों में से किस देश में 2019 में जी ट्वेंटी देशों का अध्यक्षता अध्यक्षता जापान से प्राप्त की? तो किस देश ने की थी? तो पचपन का सी होगा Saudi Arab. Next question, next है कि मिलान करने के लिए है, तो ये भी देख लेते हैं। छप्पनवा, तो इसका आंसर होगा, तो छप्पन का आंसर होगा डी। और ये पहले का ए का हो गया तीन, बी का हो गया चार, सी का हो गया एक और डी का हो गया दो। तो इसका डी आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कथन और कारण है, तो देखते हैं कि भारतीय भारतीय भूगर्भ सर्वेक्षण के अनुसार भारत में सभी कोटि के कोयले का कुल भंडार ये है, तो इसका आंसर मिला नहीं है, तो देखते हैं बाद में। अगला बढ़ते हैं क्वेश्चन अगले पे, सत्तावनवा देखते हैं। क्या बोलते हैं। नेक्स्ट है फिफ्टी एट का, तो मिलान करने के लिए है, तो इसका आंसर होगा बी। तो ए का हो गया चार, बी का हो गया तीन, सी का हो गया एक और डी का हो गया दो, दो हो गया, तो इसका आंसर हो गया बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 59 का कि भारत में नगरीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो 59 का आंसर होगा बी, केवल दो। 2011 में देश में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले तिरपन नगर संकुल थे। नेक्स्ट देखते हैं साठवां। तो साठवां का मिलान करने के लिए है, तो ए का होगा तीन, बी का होगा एक, सी का होगा चार, डी का होगा दो। तो इसका आंसर हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इकसठ। इकसठ है कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सी जनसंख्या के दृष्टि से दूसरे और क्षेत्रफल के दृष्टि से तीसरे स्थान पर है 2011 की जनगणना के अनुसार? तो इसका आंसर होगा डी, महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस आ, किसमें प्रति सौ बालिकाओं जीरो से छः वर्ष की संख्या पर बालकों की संख्या सर्वाधिक है? तो इसका आंसर होगा सी, हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है कि शरीर के सतह से संवेदन पसीना बहना द्वारा जल की हानि निर्भर करती है, तो इसका होगा ए और बी दोनों, केवल वातावरण के ताप पर और केवल वातावरण की नमी पर। नेक्स्ट है चौसठ, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में सूक्ष्म पोषक नहीं है? तो इसका आंसर होगा डी, मैग्नीशियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पैंसठवां, तो हीमोग्लोबिन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये डी ही होगा, और मिला लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि रक्त में ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन का मापन निम्नलिखित में से किसके प्रबंधन के लिए लाभदायक है? तो इसका आंसर है सी, मधुमेह के लिए। छाछठ का सी हो गया। नेक्स्ट देखते हैं सड़सठ, तो भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस कर्तव्य में के किस कर्तव्य को मौलिक कर्तव्य के रूप में निर्धारित किया गया है? तो इसका आंसर होगा डी, एक, तीन और चार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी एट, तो ये भी कथन कारण है, तो इसका आंसर डी होगा, क्योंकि कथन दिया है कि भारत में मंत्रिपरिषद संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा दोनों के प्रति उत्तरदायी है, तो ये गलत है, ये सिर्फ लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। और नेक्स्ट है कि लोकसभा राज्यसभा दोनों के सदस्य संघीय सरकार में मंत्री बनने की पात्रता रखते हैं, तो ये सही है, तो आंसर हो गया डी, ए गलत आर सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट सिक्सटी नाइन है कि पंचायत राज पर गठित निम्नलिखित समितियों का कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है, तो इसका आंसर होगा सी, तीन चार एक दो। पहले तीसरा बी आर मेहता समिति, फिर अशोक मेहता समिति, फिर राव समिति और फिर दूसरा एल एम सिंह सिंघवी समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सत्तर। सत्तर है, भारतीय संविधान के कौन सा केंद्र राज्यों के मध्य वित्तीय संबंध का निवारण प्रस्तुत करता है, वितरण प्रस्तुत करता है? तो इसका आंसर होगा बी, भाग ग्यारह में ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो ये मैथ का है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेवेंटी नाइन का है कि देश के बड़े राज्यों के समूह में भारत के किस राज्य में 2019 में सुशासन सूचकांक में शीर्ष स्थान पर प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर होगा बी, बी तमिलनाडु। नेक्स्ट है कि अस्सीवां है कि अप्रत्यक्ष करों की प्रतिगामी कर व्यवस्था क्यों कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा बी, ये सभी आय समूहों पर समान दरों पर लगाए जाते हैं। तो अस्सी का बी हो गया। इक्यासी, भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को कब तक प्राप्त करना है? तो इसका है बी, 2024 तक। तो इक्यासी का बी। नेक्स्ट है कि 82 देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पंद्रहवें वित्त आयोग के संबंध में सही नहीं है? तो इसका आंसर होगा सी, आयोग की अनुशंसा 2021 से 26 के पाँच वर्षों की अवधि के लिए बढ़ा दिया गया है। अब नेक्स्ट देखते हैं 83, तो निम्नलिखित पल्लव शासकों का राजकाल की दृष्टिगत से कालक्रम में सही व्यवस्थित करना है। तो इसका आंसर होगा, तो इसका सही होगा ए आंसर सही। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, तो तिरासी का एक हो गया, आगे बढ़ते हैं। चौरासीवां मिलान देखते हैं, तो इसका आंसर होगा ए। तो इसको देख लेते हैं कि ए का होगा तीन, बी का होगा एक, सी को होगा दो और चार को होगा डी। तो इसका आंसर होगा ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट भी मिलान करने के लिए है, तो इसको भी देख लेते हैं। मिलान करने के लिए नहीं है, ये है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो इसका सही आंसर होगा ए।
तो इसका आंसर सी होगा। नेक्स्ट देखते हैं, छियासीवा मिलान करने के लिए है, तो इसका आंसर ए का होगा दो, बी का होगा तीन, सी का होगा चार और डी का होगा एक। तो इसका आंसर हो गया ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, सतासीवां देखते हैं, एट्टी सेवन, ये भी मिलान करने के लिए है। तो इसका देखते हैं कि इसका आंसर होगा ए का होगा तीन, बी का होगा एक, सी का होगा दो और चार, डी का होगा चार। तो इसका आंसर हो गया ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन भी कथन कारण है, तो देख लेते हैं। तो इस दिया है कथन में कि आर्य समाज आंदोलन ने हिंदुओं में आत्मविश्वास और आत्मनिर्भर प्रदान निर्भरता प्रदान किया है। कारण दिया कि आर्य समाज आंदोलन ने ने श्वेत जाति की श्रेष्ठता में विश्वास की जड़ों को कमजोर किया है। तो इसका आंसर होगा अट्ठासी का ए होगा। ये कथन और कारण दोनों सही है, व्याख्या भी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाला लाजपत राय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर होगा ए, केवल एक सही है कि प्रारंभ में वे असहयोग नीति के पक्ष में नहीं थे, परंतु बाद में वे गांधी के पक्ष में हो गए। नेक्स्ट देखते हैं नब्बे, विलय के सिद्धांत पे राज्यों का विलय, सही क्रम बताना है इसका। तो नब्बे का होगा सी, एक तीन चार दो, एक आया तो सतारा, फिर तीन बघाट, चार उदयपुर, फिर दो झांसी। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्यानवे, तो गन्ने की उचित पारिश्रमिक मूल्य एफआरपी कौन सा संगठन अनुमोदित करता है? तो इसका आंसर होगा ए, आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बानवे, कथन कारण दिया हुआ है। तो कथन पढ़ते हैं कि सूरजमुखी का तेल एक अच्छी गुणवत्ता का खाद्य तेल है, तो सही है। नेक्स्ट कारण है कि इसमें असंतृप्त वसा अम्ल की अधिक मात्रा पाई जाती है, तो ये भी सही है, तो व्याख्या भी कर रहा है, तो इसका ये आंसर होगा कथन कारण दोनों व्याख्या भी कर रहा है एक दूसरे का। नेक्स्ट देखते हैं कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा 5 दिसंबर 2019 को घोषित नीति रेपो दर तथा रिवर्स रेपो दर क्रमशः थे, तो इसका आंसर होगा सी, पाँच दशमलव एक पाँच प्रतिशत एवं चार दशमलव नौ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि चौरानवे कि उपयुक्त, तो इसका आंसर मिला नहीं है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है पंचानवे, तो सॉफ्टवेयर एवं बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र उत्तर प्रदेश में कौन सा शहर है? तो ये है नोएडा, डी। नेक्स्ट की छियानवे कि उत्तर प्रदेश निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें गन्ना तथा उस क्षेत्र के कृषि एवं वानिकी के विकास के लिए अभिशाप है? तो इसका आंसर होगा बी, उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड क्षेत्र। नेक्स्ट देखते हैं संतानवे, तो कौन सा सुमेलित नहीं है बताना है। तो डी गलत है, प्रतापगढ़ अमरूद से सुमेलित नहीं है, बाकी सब सुमेलित है। कन्नौजी इत्र, बुलंदशहर चीनी मिट्टी और चित्रकूट लकड़ी के खिलौने से है। नेक्स्ट है कि अंठानवे कि अंगारिया, बैगा और भुइयां अनुसूचित जनजाति उत्तर प्रदेश के जिले किस जिले में निवास करती है? तो ये होगा सी, सोनभद्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, निन्यानवे देखते हैं, मिलान करने के लिए दिया हुआ है तो इसको देख लेते हैं। तो ए का हो गया तीन, बी का हो गया चार, सी को हो गया दो और एक का हो गया, इसका हो गया एक, डी का। तो इसका आंसर हो गया सी। सही तो नेक्स्ट देखते हैं सवा है कि निम्नलिखित में से कौन सा फास्फेटिक जैव उर्वरक है? तो इसका आंसर होगा D, vascular arbuscular mycorrhiza. Next question देखते हैं 101, तो इसका नहीं मिला है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट 102, तो इसका आंसर होगा 102 का आंसर होगा सी, दोनों सही है। नेक्स्ट बढ़ते हैं 103 देखते हैं, जल्दी जल्दी अब देखते हैं, ज़्यादा टाइम हो रहा है। तो 103 का होगा सी सही है, एक और दो दोनों सही है। ग्रीस ने कैटरीना साकेलारोपोलू को देश का इतिहास में पहली महिला राष्ट्रपति चुना है। कैटरीना पहली राष्ट्रपति है जो राजनीतिक दल से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं 104 के ग्रीन पीस इंडिया द्वारा जारी 2020 में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के दो सौ सत्तासी नगरों में 287 में कौन सा सर्वाधिक प्रदूषित नगर है? तो ये होगा झरिया बी, इसका आंसर होगा।
नेक्स्ट देखते हैं कि एक सौ पाँचवा की काठमांडू देश की जलवायु स्मार्ट खेती प्रणाली विषय पर ग्यारह बारह तेरह दिसंबर में 2019 में संपन्न हुई तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर होगा बी, केवल दो सही है। तो इसका बी आंसर है दो। ये नेपाल में नहीं, दिल्ली में हुई थी। आगे बढ़ते हैं। एक सौ छः का देखते हैं, मिलान करने के लिए है। तो इसका देखते हैं कि ए का चार हो गया, बी का तीन हो गया, सी का दो हो गया और डी का एक हो गया। इसका आंसर हो गया सी। नेक्स्ट देखते हैं एक सौ सातवां। तो एक सौ सातवां एक सौ सातवां के निम्नलिखित में से कौन जापान के चार प्रमुख द्वीपों के उत्तर से दक्षिण सही क्रम प्रदर्शित करना है? तो इसका आंसर होगा डी, होक्काइडो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू, उत्तर से दक्षिण हो गया। नेक्स्ट है कि कथन कारण, तो इसको देख लेते हैं जल्दी से। कथन है कि कथन है कि विश्व के अधिकांश उष्ण मरुस्थल 15 डिग्री से 30 डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांशों के मध्य महाद्वीपों के पश्चिम किनारे पर स्थित है। और डी है कि व्यापारिक पवनें जैसे जैसे पश्चिम की ओर जाती है उनकी नमी और आर्द्रता की कमी आती जाती है। तो कथन और कारण दोनों ही सही है और उसकी व्याख्या भी सही करता है। तो इसका आंसर होगा ए। अब 109 देखते हैं, मिलान करने के लिए है, तो मिलान करते हैं। तो इसका ए का होगा चार, बी का होगा एक, सी का होगा तीन और डी का होगा दो। तो इसका आंसर हो गया बी। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, इसको भी मिलान करना है तो इसको भी देख लेते हैं। तो इसका होगा ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार। तो इसका आंसर हो गया ए, एक दो तीन चार। नेक्स्ट है एक सौ ग्यारहवां, तो ये मैथ का है। आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं एक सौ चौदहवां क्वेश्चन पे कि वित्त वर्ष 2019-20 के लिए केंद्र सरकार ने राजकोषीय घाटे के कितने प्रतिशत तक सीमित रखने का लक्ष्य रखा है? तो इसका आंसर होगा ए, जीडीपी की तीन दशमलव पाँच प्रतिशत। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अब आगे आगे जल्दी जल्दी देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत की धारणीय विकास लक्ष्य सूचकांक 2019-20 के शीर्ष पांच राज्यों की सूची में नहीं है? तो इसका आंसर होगा ए, गुजरात। नेक्स्ट है दिए गए क्रेडिट रेटिंग एजेंसी पर विचार कीजिए और उन्हें कालक्रम पर व्यवस्थित कीजिए। तो इसका आंसर देख लेते हैं। तो इसका आंसर है डी, डी होगा एक तीन दो। नेक्स्ट देखते हैं एक सौ सत्रह है कि निम्नलिखित सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक का हाल ही में निम्नलिखित किसमें एकीकरण से का अनेक लाभ लक्षित है? तो इसका है सी एक दो चार। नेक्स्ट बढ़ते हैं एक सौ अठारहवां, सप्तशती संहिता उपनाम निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का है? तो ये है महाभारत। नेक्स्ट है कि एक सौ अठारहवां का डी हो गया। नेक्स्ट उन्नीसवां का देखते हैं, एक सौ उन्नीस कार कारदपक क्षत्रपों और निम्नलिखित में से किस धातु की अति दुर्लभ सिक्के प्रचलित हैं? तो इसका होगा बी आंसर रजत का। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मिलान करने के लिए है। तो न्याय दर्शन चार, इसका होगा तार्किक चिंतन। मीमांसा दर्शन ये होगा वैदिक अनुष्ठान अनुष्ठान करना, और सांख्य दर्शन वास्तविक ज्ञान का विग्रहण, और वेदांत हो गया आत्मज्ञान। तो इसका आंसर हो गया बी। तो ये फ्रेंड अगर कुल 120 क्वेश्चन थे, लेकिन इसमें से कुछ क्वेश्चन का नहीं मिला है आंसर, तो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी जिसमें सारे क्वेश्चन का हल लेके आऊँगी। तो यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि और, और लोग भी अपने क्वेश्चन को मिला सके। और यदि सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और भी यदि जीएस का देखना चाहते हैं क्वेश्चन तो मेरे वीडियो पड़ी हुई है मेरे चैनल पे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए वीडियो को। Thank you.